नमस्कार, जय हिंद। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Score Better के यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है लोकेश सिंह। तो आज फिर से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज को कंटिन्यू करते हुए हम लोग लेकर आए हैं CDS, CAPF और AFCAT के एग्जाम के अकॉर्डिंग इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो आज के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे वो होंगे आपके आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड। ध्यान रखिए, आर्ट एंड कल्चर बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, खास तौर से CDS और CAPF के एग्जाम्स के लिए। AFCAT में थोड़े से क्वेश्चन हल्के आते हैं, थोड़ा बहुत उससे रिलेटेड पूछा जा सकता है, बट हम लोग यहाँ पर भी एक इंपॉर्टेंट चीज को कवर करेंगे आर्ट एंड कल्चर में लिटरेचर वाले पार्ट को। तो बहुत ज्यादा क्वेश्चन तो नहीं, पर हाँ कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जरूर मैं यहाँ पे लेकर आया हूँ। हो सकता है आने वाले एग्जाम्स में आपसे इनके बारे में पूछ लिया जाए या इनसे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आ जाए, बिल्कुल वैसा आ जाए ये तो बहुत कम ही पॉसिबल हो पाता है, बट हाँ उनके जैसा कोई क्वेश्चन यहाँ पर आ जाए। तो फाइनली देरी ना करते हुए हम लोग शुरू करते हैं अपने वीडियो को। प्लीज उससे पहले लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि आपका सहयोग हमारे लिए भी बहुत इंपॉर्टेंस रखता है। तो फाइनली शुरू करते हैं। तो देखिए आज हम लोग यहाँ पर टाइमिंग भी शुरू कर दिए, हर क्वेश्चन के साथ टाइमिंग आएगी और आपको उसी गिवन टाइम में आपको आंसर करना होगा। हिंदी के प्रारंभिक काल को आदि काल नाम देने वाला कौन थे? हिंदी के प्रारंभिक काल को आदि काल किसके द्वारा कहा गया था? तो सबसे पहली चीज जो मैं यहाँ पे बताना चाहूंगा आपको, देखो ये जो आदिकाल शब्द आया है, ठीक है, ये जो आदिकाल शब्द आया है ये एक्चुअल में फोर्टीन सेंचुरी जो चल रही थी, ठीक है, चौदहवीं शताब्दी जो चल रही थी उस समय की बात है ये। ध्यान रखना किस समय की बात है, चौदहवीं शताब्दी के मध्यकाल का जो टाइम पीरियड है, मिड, मतलब मिड पीरियड जो है चौदहवीं सदी का, उस समय की बात है, जिस समय पर हिंदी के जो प्रारंभिक पीरियड को आदिकाल कहा गया। क्या कहा गया है? आदिकाल का। आदिकाल मतलब शुरुआती समय, ठीक है। इस काल को डिफरेंट डिफरेंट जो राइटर्स हैं उन्होंने अलग अलग नाम दिया है। तो फाइनली यहाँ पे जो हमारा आंसर है वो क्या होगा? डी होगा, हजारी प्रसाद द्विवेदी। क्या होगा यहाँ पे? हजारी प्रसाद द्विवेदी। यहाँ पर एक और पर्सन है जिनका नाम यहाँ पर दिया नहीं गया है और वो है आचार्य रामचंद्र शुक्ल। कौन? आचार्य रामचंद्र शुक्ल। आचार्य रामचंद्र शुक्ल। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के द्वारा भी यहां पर वीर गाथा काल नाम दिया गया था। हिंदी साहित्य का ये जो टाइम पीरियड था, प्रारंभिक जो टाइम था, इसको क्या नाम दिया गया था यहाँ पर? हो सकता है एग्जाम में कभी आपसे पूछ ले, तो इसको नाम दिया गया था क्या? वीर गाथा काल। ध्यान रखिएगा, क्लियर।
वीर गाथा काल। चलिए तो फाइनली अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और टाइमिंग शुरू होते ही प्लीज रिप्लाई जरूर कीजिए, आंसर जरूर दीजिए। यहाँ पर टाइमिंग के साथ ही साथ 20 सेकंड की टाइमिंग है, उसी में आपको रिप्लाई करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वामी दयानंद सरस्वती ने डैश से प्रेरणा ली थी, किससे ली थी? बहुत आसान क्वेश्चन है। जो लोग टीए की तैयारी करें, टेरिटोरियल आर्मी की तैयारी कर रहे हैं और AFCAT की तैयारी करें, उनके लिए तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है, क्योंकि इस तरीके के क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते रहते हैं एग्जाम में। चलिए बताइए, टाइमर हमारा अलग ही चल रहा है, टाइमर गलत हो गया है। चलिए कोई बात नहीं। तो फाइनली यहाँ पर जो आंसर है वो क्या है हमारा, बहुत सिंपल। इनके द्वारा एक बात कही गई थी, क्या? वेदों की ओर लौटो। इनके द्वारा क्या कहा गया था? वेदों की ओर लौटो, ठीक है, क्लियर। तो नो डाउट आंसर भी क्या हो गया यहाँ पर, बी हो जाएगा, वेद हो जाएंगे, क्लियर। तो यहाँ पे शायद मुझे नहीं लगता कि कुछ भी अलग से बताना होगा। इन्हीं के द्वारा क्या किया गया था, ये वचन दिया गया था क्या, वेदों की ओर लौटो। एक्चुअल में जो सनातन संस्कृति है या जिसे हम लोग हिंदू संस्कृति बोलते हैं, हिंदुत्व की संस्कृति बोलते हैं, उसका जो मूल सार या मूल ज्ञान है वो किसमें, वेदों में ही छुपा हुआ है, ठीक है। तो इसलिए कहा गया था उनके द्वारा कि आपको कोई और किताब या कुछ और पढ़ने की जरूरत नहीं है, सीधे आप वेदों को पढ़िए। आप घूम फिर कर वहां पर पहुंच रहे हैं, उससे अच्छा ये है कि आप सीधे वेदों को पढ़ो। सीधी बात, जैसे कि आपसे कहा जाता है कि आप इधर उधर की किताबें पढ़ते हो, ये सबको उठाते हो, उससे की जगह क्या पढ़ लो, सीधे सीधे एनसीईआरटी पढ़ लो, ठीक है। तो सेम वही चीज़ यहाँ पर भी बताई जा रही है, वही चीज़ यहाँ पर भी कही जा रही है कि कुछ और पढ़ने की जगह सीधे क्या पढ़ लो, वेदों को पढ़ लो। अन्य किताबें पढ़ने की जगह सीधे वेदों को पढ़ लो। तो एक तरह से हिंदू रिलीजन की एनसीईआरटी है क्या, हिंदू रिलीजन की एनसीईआरटी है वेद। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। गोरखनाथ की साधना पद्धति का नाम, गोरखनाथ की साधना पद्धति का नाम यूपी वालों के लिए तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, गोरखपुर से रिलेटेड है, वहीं से आते हैं कौन, हमारे योगी जी भी आते हैं। तो आपको बताना है गोरखनाथ की साधना पद्धति का नाम क्या था।
तो बिल्कुल यहाँ पर जितने लोगों ने आंसर किया है बी बिल्कुल सही, हठ योग साधना थी। कौन सी थी? हठ योग साधना थी, ठीक है। गोरख, ये जो गोरखनाथ हैं ये कहाँ से? गोरखपुर से ही जुड़े हुए हैं आपके, ठीक है। यूपी का जो एक जिला है जो बिहार के बॉर्डर से लगा हुआ है बिल्कुल एकदम, ठीक है। ऊपर की तरफ नेपाल है, बगल में बिहार है। तो ये जो रीजन है, ठीक है, यहाँ पर एक्चुअल में ये फेमस जो है ये केवल एक गुरु थे, इनका नाम था मतस मतसंद नाथ। मैं शायद हो सकता है स्पेलिंग बोलने में या लिखने में गलती कर रहा हूँ। मत्स्य मत्स्येंद्र नाथ हैं सर, तो हो सकता है प्रोनाउंसिएशन में गलती हो गई हो मेरे से, I am really sorry for that, but हाँ मत्स्येंद्र नाथ। तो इनके द्वारा इस परंपरा की शुरुआत की गई थी। ध्यान रखना, इनका जो मूल जो परंपरा थी वो क्या थी? वो योग थी। इसी को आगे चलकर विकसित करके इन्होंने किसकी शुरुआत की? हठ योग साधना की शुरुआत की। किसी हठ योग साधना की शुरुआत की। योग से काफी हद तक मिलता जुलता ही है, उससे बहुत ज्यादा अलग नहीं है, ठीक है। तो इस चीज का आप लोग यहाँ पर ध्यान रखिएगा। इन्हीं को मुख्य प्रवर्तक भी माना जाता है इस हठ साधना का। इस हठ साधना का क्या कहा जाता है? मुख्य प्रवर्तक भी माना जाता है। तो आंसर आपका क्या हो गया यहाँ पर? बी हो गया। क्लियर, ठीक है। और एक चीज और, ये जो जुड़े हुए थे मत्स्येंद्र नाथ जो जुड़े हुए थे, ये एक्चुअल में कहाँ? शिव की उपासना से जुड़े हुए हैं, ध्यान रखना, ठीक है। तो ये भी किसके? शिव के ही उपासक हैं। योग जो है वो किसकी देन है? वो शिव की देन है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। वेदों के सत्य को स्पष्ट करने और उजागर करने के लिए कौन सा ग्रंथ लिखा गया? वेदों के सत्य को स्पष्ट करने और उजागर करने के लिए कौन सा ग्रंथ लिखा गया? चलिए जल्दी से बताइए। सिंपल क्वेश्चन है ये भी, ठीक है। अगर आप जितने भी लिटरेचर के क्वेश्चन देख रहे हो तो ये सारे के सारे लिटरेचर के क्वेश्चन आ रहे हैं आपके एंशिएंट पीरियड से आ रहे हैं, एंशिएंट हिस्ट्री के पार्ट से आ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा आपका? डी, पुराण। क्या हो जाएगा? पुराण हो जाएगा, ठीक है। यहां पर एक चीज और मैं ऐड करना चाहूंगा, टोटल पुराणों की संख्या कितनी है? 18। टोटल जो पुराण है उनकी संख्या कितनी है? 18 है, ठीक है। यहां पर जो मुख्य सबसे प्रमुख जो पुराण माना जाता है उसे हम लोग कहते हैं क्या? नारद पुराण। क्या कहते हैं? नारद पुराण, ठीक है। और नारद पुराण में सारे के सारे जो बचे हुए 17 पुराण है उनका क्या दिया गया? एक तरह से सार दिया गया। इसके अंदर ऑलमोस्ट सारी चीजें दी गई हैं। मतलब नारद पुराण तो एक हो ही गया ये, और इसके अलावा जो भी 17 थे उन सबका इसमें क्या किया गया? सार किया गया। तो इनको टोटल मिलाकर कितने हो गए? ये 18 हो गए नारद पुराण को मिलाकर। क्लियर। तो इसी तरह से विष्णु पुराण है, शिव पुराण है, ब्रह्म पुराण है, तो इस तरह से कितने हैं? टोटल 18 पुराण है।
क्लियर। शिव, विष्णु, नारद ये क्या है, सबसे ज्यादा फेमस है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं अपने। पुराना एक तरह से नवीनीकरण करना है होता है। चलिए, मैं हिंदुस्तान की तूती हूं, ये कथन किस लेखक का है? हिंदुस्तान की तूती बहुत सिंपल और आसान है, अगर जिसको भी ये पता होगा बहुत आसानी से इसका रिप्लाई कर देगा। मैं हिंदुस्तान की तूती हूं। चलिए, तो बिल्कुल यहां पे आंसर होगा क्या? अमीर खुसरो। आंसर क्या है? बिल्कुल यहां पर अमीर खुसरो, सी। क्लियर। अमीर खुसरो के द्वारा ही लिखी गई थी क्या? तुगलकनामा। ध्यान रखना, तुगलकनामा जो पुस्तक थी जो कि तुगलक वंश से संबंधित है, ये भी किसके द्वारा लिखी गई थी? अमीर खुसरो के द्वारा ही लिखी गई थी। इसके अलावा इन्होंने एक और पुस्तक लिखी थी जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसका नाम है क्या? मिफ्ताह उल फुतूह। मिफ्ताह उल फुतूह, ठीक है। इस तरह से और भी कई है। तो अमीर खुसरो का योगदान ऐसा भी कहा जाता है कि हिंदी का विकास करने में भी अमीर खुसरो का योगदान है। इन्होंने कहीं ना कहीं खड़ी बोली बोलने की शुरुआत की थी, ध्यान रखना, इसीलिए इनको हिंदुस्तान की तूती बोला जाता है। क्या? खड़ी बोली बोलने का जो चलन था उसकी शुरुआत कहाँ? अमीर खुसरो के समय पर ही हुई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैथिल कोकिल के नाम से किसे जाना जाता है या मिथिला की कोकिला किसे कहा जाता है? ठीक है, मिथिला एक भाषा है, आपको पता है, ठीक है। तो मैथिल कोकिल नाम से जाना जाता है किसे? अब जो लोग बिहार के एग्जाम की तैयारी करें वो तो आसानी से इसका जवाब दे सकते हैं, ठीक है, वो तो यहाँ पे आसानी से इस चीज का जवाब दे सकते हैं। तो इसका आंसर है क्या? डी, विद्यापति। आंसर क्या है इसका? डी, विद्यापति। क्लियर। तो विद्यापति का जो टाइम पीरियड अगर हम लोग देखते हैं तो ये मिलता है कब? 1352 से 1448 के टाइम ड्यूरेशन में, ठीक है। और इनका योगदान जो मिथिला भाषा है उसके लिए बहुत ज़्यादा माना जाता है। किसके लिए? या मैथिली या मिथिला भाषा जो है, ठीक है, ठीक है। तो मैथिली जो भाषा है इसके लिए इनका योगदान क्या है, बहुत ज़्यादा मतलब माना जाता है। इसके अलावा इन्होंने संस्कृत में भी अपनी रचनाएं लिखी हैं, ध्यान रखना, अगर कभी कोई पूछे तो आपको पता होना चाहिए। संस्कृत भाषा में भी इन्होंने क्या किया, अपनी कई रचनाएं रच, लिखी हैं। ये कवि भी थे, इनके द्वारा कई मतलब पुस्तकें भी लिखी गई हैं, मतलब लेखक और कवि दोनों ही थे, ठीक है। इन्होंने जो मुख्य पुस्तक लिखी है उसका नाम क्या था?
पदावली। क्या नाम है? पदावली। और इसके अलावा दूसरी महत्वपूर्ण पुस्तक, एक तो ये हो गई पदावली और दूसरी कीर्तिलता। क्या नाम है? कीर्तिलता। ठीक है, तो ये हो गई दूसरी पुस्तक कीर्तिलता। एग्जाम में पूछी भी गई है इससे पहले एक बार, ठीक है, ये एग्जाम में एक बार आ भी चुकी, चुकी है यहाँ पर बीपीएससी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पतंजलि के महाभाष्य के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। इसमें कौटिल्य का उल्लेख मिलता है। ये व्याकरण की एक पुस्तक है और केवल संयोग से ऐतिहासिक व्यक्तियों को संदर्भ यहाँ पे करता है या बताती है, संदर्भ मिलता है। तो टाइम हो चुका है समाप्त, आपको रिप्लाई करना है यहाँ पर। तो बिल्कुल देखो, यहाँ पर पतंजलि के महाभाष्य के बारे में बात हो रही है। किसके बारे में बात हो रही है? पतंजलि के महाभाष्य के बारे में बात हो रही है, ठीक है। तो नो डाउट इस ये तो बिल्कुल क्लियर है कि ये क्या है, एक व्याकरण पुस्तक है, ठीक है, ये तो बिल्कुल क्लियर है कि ये व्याकरण पुस्तक है, पर यहाँ पर कौटिल्य का उल्लेख मिलता है, ऐसा नहीं है, यहाँ पे और भी कई विद्वानों का उल्लेख मिलता है। तो इसके अकॉर्डिंग आंसर क्या हो जाएगा हमारा? बी, केवल दो। क्या होगा? केवल दो। इन्हीं पतंजलि के द्वारा, इन्हीं पतंजलि के द्वारा क्या किया गया था, एक और इंपॉर्टेंट पुस्तक लिखी गई थी जिसका नाम क्या था? योग सूत्र, सॉरी योग सूत्र। क्लियर, ठीक है। तो ये पुस्तक इनके द्वारा लिखी गई थी, ठीक है। और ये जो महाभाष्य है, महाभाष्य के बारे में भी एक इंपॉर्टेंट चीज जो मैं यहाँ पे ऐड करना चाहूंगा वो ये कि ये पुस्तक एक्चुअल में एक क्या है, टीका है। एक क्या है, ये टीका है, ठीक है। किसका टीका है? तो ये है टीका था किसका? अष्टाध्याय का। किसका था? अष्टाध्याय का। ध्यान रखना, ये चीज कई बार पूछे जाता है, अष्टाध्याय किसने लिखी है, अष्टाध्याय किसका टीका, या इस तरह की चीजें जो कई बार पूछी जाती हैं। अष्टाध्याय का क्या है? टीका है। और अष्टाध्याय के लेखक कौन है? अष्टाध्याय के लेखक है कौन? पाणिनि। ध्यान रखना, अष्टाध्याय के लेखक कौन है? पाणिनि, ठीक है। चलिए, तो फाइनली यहां पे आंसर हो गया होगा क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। बिसल देव रासो की नायिका का नाम क्या है? मतलब मुख्य पात्रों में नायिका कौन थी? नो डाउट बिसल देव रासो तो बिसल देव तो होंगे ही होंगे, नायिका कौन थी?
तो सबसे पहली चीज इंपॉर्टेंट, बिसल देव जो थे ये एक चौहान शासक थे। कौन थे ये? चौहान शासक थे, ठीक है, राजस्थान के क्षेत्र के। पहली चीज तो ये क्लियर हो गई, बिसल देव कौन थे? चौहान शासक थे। और जो नायिका थी वो परमार वंश की राजकुमारी थी। किसकी थी? परमार वंश की राजकुमारी थी। और इनका नाम क्या था? नायिका का नाम था राजमती। नायिका का नाम क्या था? राजमती। तो आंसर क्या हो गया आपका? सी। ये कौन से वंश से थी? ये परमार वंश से थी। क्लियर? ठीक है, तो यहां तक आपको ये चीज क्लियर हो गई होगी। ओके, अब यहां पर एक चीज और आती है कि बिसलदेव रासो के रचयिता कौन थे, इस पुस्तक के रचयिता कौन थे। ठीक है, तो इनका नाम क्या था? नरपति नल्हा। इनका नाम क्या था? नरपति नल्हा। क्लियर? तो ये हो गए इसके राइटर। तो यहां पर इन्होंने राजमती और बिसल देव के प्रेम प्रसंग के बारे में जानकारी दी थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भागवत धर्म का ज्ञात सर्वप्रथम किस अभिलेख में मिलता है? देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भागवत धर्म को लेकर। ये क्वेश्चन पहले भी कई बार एग्जाम में आया हुआ है, ध्यान रखना। ये क्वेश्चन पहले भी कई बार एग्जाम में आया हुआ है कि भागवत धर्म का सर्वप्रथम उल्लेख कहां पर मिलता है। थोड़ा थोड़ा अलग अलग तरीका होता है। सर्वप्रथम उल्लेख पूछ लिया, यहां पर पूछ लिया अभिलेख कौन से हैं, साक्ष्य मिलते हैं, तो ये तरीका होता है एग्जामिनर का पूछने का। भागवत धर्म को लेकर बहुत बार पूछा हुआ है क्वेश्चन है। ठीक है, चलिए तो फाइनली यहां पे आंसर क्या है आपका? बेसनगर का गरुड़ स्तंभ, बेसनगर का गरुड़ स्तंभ। ठीक है, अब बेसनगर कहां पर है? तो सबसे पहली चीज बेसनगर जो है वो वर्तमान समय का, वर्तमान समय का क्या, विदिशा वाला क्षेत्र। कौन सा क्षेत्र? विदिशा वाला क्षेत्र। ठीक है, तो वर्तमान में जो विदिशा का क्षेत्र है उसे बेसनगर बोला जाता था। तो बेसनगर का जो अभिलेख है, गरुड़ स्तंभ है, वहां पर भागवत धर्म के बारे में जानकारी मिलती है। इसे गरुड़ स्तंभ भी कहा जाता है। गरुड़ किसका वाहन है? भगवान विष्णु का वाहन है। तो वहां से अंदाजा लगा लो भगवान विष्णु को क्या था, ये स्तंभ समर्पित था। इस तरह से अंदाजा लगा लो। अब इसी स्तंभ को एक और नाम दिया जाता था और वो नाम क्या था? बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। और ये नाम है क्या? हेलियोडोरस स्तंभ। क्या नाम है?
हेलियोडोरस। हेलियोडोरस एक राजनयिक था या राजदूत था, ठीक है, राजनयिक कह दो या राजदूत कह दो, जो कि शुंग शासकों के दरबार में था। किसके दरबार में था? शुंग शासकों के दरबार में था। तो उसी के नाम से इसको क्या किया गया, फेमस, क्योंकि एक्चुअल में ये उसी राजदूत के द्वारा बनवाया गया था, ठीक है, उसी राजदूत के द्वारा बनवाया गया था। तो इसे क्या कहा जाता है? हेलियोडोरस स्तंभ कहा जाता है। क्लियर? देखो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और ये क्वेश्चंस एग्जाम में बिल्कुल फंस सकते हैं इस तरीके के क्वेश्चन, ठीक है। तो इसलिए प्लीज मुझे आप लोगों का सपोर्ट बिल्कुल चाहिए यहाँ पर, और like share comment and subscribe जरूर करना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसने हर्षवर्धन पर आधारित जीवनी हर्षचरित पुस्तक लिखी थी? ये पुस्तक इधर आ गया, ठीक है, का इधर है। निम्नलिखित में से किसने हर्षवर्धन पर आधारित जीवनी हर्षचरित पुस्तक लिखी थी? कौन था वो व्यक्ति जिसने हर्षचरित लिखी थी? इस व्यक्ति ने एक और इंपॉर्टेंट पुस्तक लिखी थी। पहली चीज तो ये हर्षवर्धन का दरबारी कवि था, ठीक है, तो सीधा सीधा आंसर है, बहुत सिंपल है, बाणभट्ट के द्वारा, ठीक है। तो बाणभट्ट ने यहाँ पे क्या किया था? हर्षचरित लिखी थी। हर्षचरित के अलावा इन्होंने एक और पुस्तक लिखी थी जिसका नाम क्या था? कादम्बरी। क्लियर? तो आपको ये चीज पता चल गई, ठीक है। कादम्बरी को विश्व का पहला उपन्यास भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? दुनिया का पहला उपन्यास, दुनिया का पहला उपन्यास। क्लियर? ये चीज भी याद रखो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सलिपादिकर्म, सलिपादिकर्म पुस्तक के लेखक कौन है? सलिपादिकर्म पुस्तक के लेखक कौन है? देखो चलिए पहले आप लोग टाइमिंग खत्म हो जाए, रिप्लाई कीजिए, फिर उसके बाद हम लोग इसका रिप्लाई करते हैं, आंसर बताता हूं मैं आपको इसका। तो शिल्पादिकर्म जो पुस्तक है, ठीक है, ये पुस्तक एक्चुअल में रिलेटेड है किससे? संगम काल से। और संगम काल कहां? दक्षिण भारत में हुआ है, जहां पर कौन से?
चोल, चेर और पांड्य शासकों की जानकारी मिलती है, है ना, है ना, ठीक है। तो यहां पर चारों जो लेखक हैं ये साउथ इंडिया के ही हैं। अब यहां पर आंसर क्या है, ठीक है, तो आंसर नॉर्मली हम लोग तोलकाप्यम के बारे में सुनते हैं कि इनकी जो पुस्तक थी तोलकाप्यम वो सुनने को मिलती है तोलकाप्यर की, ठीक है, पर शिल्पाधिकर्म ये पुस्तक थी किसकी, एल्गो आदिगल की। तो आंसर क्या हो गया आपका, ए हो गया। क्या हो गया आपका, ए आंसर हो गया, ठीक है, एल्गो आदिगल, ठीक है, इनके द्वारा ये पुस्तक लिखी गई थी। और किससे रिलेटेड है, संगम काल से संबंधित है। किससे संबंधित है, संगम काल से संबंधित है। तो यहां तक आपको ये जानकारी मिल गई होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तुलसीदास को लोकनायक किसने कहा? ये थोड़ा अजीबोगरीब क्वेश्चन है, मुझे लगता नहीं कि एग्जाम में आएगा, बट फिर भी हमने सोचा इसको कवर कर लेते हैं, ठीक है। तुलसीदास को लोकनायक किसने कहा था? चलिए, तो तुलसीदास को लोकनायक जो उपाधि थी वो दी गई थी किसके द्वारा, जॉर्ज गार्गिसन के द्वारा, ठीक है। ये क्वेश्चन मुझे मुश्किल लग रहा है कि सब लोग इसका जवाब दे पाएंगे, बट फिर भी मैं आंसर डायरेक्टली बता देता हूँ। जॉर्ज गार्गिसन के द्वारा ये उपाधि दी गई थी और यहाँ पर ये उपाधि इसलिए दी थी क्योंकि जिस टाइम ड्यूरेशन जो तुलसीदास का जो टाइम पीरियड है उस समय अगर आप लोग देखोगे तो एक तरफ दिल्ली सल्तनत और मुगलों का आगमन वो वाला टाइम पीरियड चल रहा है, ठीक है। पूरी तरह से क्या हो रहा है कि इस्लाम जो धर्म है वो पूरी तरह से क्या हो रहा है, फैल रहा है, और उस बीच में एक व्यक्ति क्या कर रहा है, रामायण जैसे ग्रंथ को लिख रहा है और इसके अलावा और भी जो दोहे लिख रहा है उनसे क्या एक मैतृत्व की भावना या लोगों में क्या एक जागरूकता पैदा करना या लोगों को एक दिशा देने के एक काम कर रहे हैं, ठीक है। तो इसीलिए जॉर्ज गार्गिसन ने उनकी लेखन कला से प्रभावित होकर उनको लोकनायक कहा था। क्या कहा था? लोकनायक कहा था। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। मीराबाई की उपासना पद्धति थी। मीराबाई की उपासना पद्धति आपको बताना है, मीराबाई की उपासना पद्धति। देखो हम लोग 20 क्वेश्चन यहां पर देखेंगे, इन 20 क्वेश्चंस का आपको रिप्लाई करके बताना है कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए, कितने क्वेश्चन गलत हुए, ठीक है। ये वीडियो के लास्ट में आपको बताना होगा कमेंट सेक्शन में। चलिए, मीराबाई की उपासना पद्धति थी, बताइए। तो फाइनली यहां पे जो आंसर है वो क्या है, माधुर्य भाव की। क्या है? माधुर्य भाव की, सी, ठीक है। माधुर्य भाव या माधुरी भाव इसको बोला जाता था, ठीक है, दोनों ही शब्द सुनने को मिलते हैं, माधुर्य भाव या माधुरी भाव। इसका मेन मकसद ये था कि ईश्वर या जो भगवान होता है या ईश्वर जो है, ठीक है, जिसे आप अपना ईष्ट मानो कोई भी, ठीक है, तो ईश्वर को आप अपना प्रिय ठीक है, अपना सखा, सिंपल भाषा में जैसा मैं समझा सकता हूं मैं वैसे समझाने की कोशिश करूं, सखा, बेटा, ठीक है, या जो भी आप समझना चाहो, राजा, दोस्त मानकर पूजा करने लगो। ईश्वर को आप अपने साथ किसी भी तरह से जोड़कर, किसी भी तरह से जोड़कर, चाहे वो प्रिय आपका प्रियतम हो, ठीक है, प्रिय या, या फिर यहाँ पे आप प्रियतम कर लो, ठीक है, प्रियतम कर लो, राजा कर लो, दोस्त कर लो, सखा कर लो, बेटा कर लो, जो भी आपको सही लगे आप उस तरीके से ईश्वर के साथ जोड़कर क्या कर सकते हो, यहाँ पर उसकी भक्ति कर सकते हो। क्लियर? तो इसको हम लोग कहते हैं माधुर्य भाव, ठीक है, ईश्वर में किसी भी तरह से क्या हो जाना, लीन हो जाना, ठीक है, उसको अपना बना लेना, अपने परिवार का सदस्य बना लेना, ठीक है, तो वो तरीका होता है माधुर्य भाव का, ठीक है। तो यहाँ पे आई होप ये चीज क्लियर हो गई होगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भारतेंदु के हिंदी योगदान का स्वरूप है स्वयं रचनाएं लिखकर, समाचार पत्र निकालकर, भारतेंदु मंडल का गठन करके, या इन सभी साधनों के माध्यम से। ये क्वेश्चन, इस तरीके के क्वेश्चन पहले भी पूछे जाते रहे हैं। इन्हें आधुनिक हिंदी का पितामह कहा जाता है। क्या कहा जाता है इन्हें? आधुनिक जो हिंदी है, ठीक है, उसका पितामह कहा जाता है। ध्यान रखना, father of modern Hindi literature, father of modern Hindi literature. Bharatendu Harishchandra जो थे, इनको ही बंगाल में मेनली पुनर्जागरण के लिए योगदान का रूप में भी देखा जाता है कि इनके द्वारा ही कहीं ना कहीं पुनर्जागरण की शुरुआत की गई थी बंगाल में, और इनका जो लिटरेचर था वो ऑलमोस्ट पूरे इंडिया में पढ़ा जाने लगा था उस समय पर, ठीक है। तो फाइनली अब जरा हम लोग बात करते हैं यहां पर, ठीक है, तो यहां पर जो आंसर होगा वो होगा आपका क्या, डी। उन्होंने ये सारे ही काम किए थे। मुख्य रूप से उन्होंने आ, नाटक लिखे थे, ऐसा कहा जाता है उन्होंने अपने जीवन काल में सत्रह नाटक लिखे थे और इनमें अपना योगदान एक अभिनेता के रूप में भी दिया था, मतलब वो एक्टिंग भी करते थे यहाँ पर, ठीक है। तो ये जो नाटक मंचन होता था उसमें इन्होंने क्या की है, एक एक्टिंग भी की है, ठीक है। कई बार इन्होंने महिला बनकर और कई बार पुरुष बनकर भी एक्टिंग की है। तो ये अपने आप में उनका बहुत ही ज़्यादा यूनिक योगदान था, अपने ही नाटकों में कार्य करना, ठीक है, लोगों तक, जनमानस तक उनकी आम भाषा में चीज़ों को पहुंचाना, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। एक राइटर बहुत से लोगों को, एक विद्वान, एक सन्यासी बहुत से लोगों को जागरूक करता है समाज में अपना योगदान देने के लिए। जैसे कि हम लोग एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल देख सकते हैं स्वामी दयानंद सरस्वती का, ठीक है, या स्वामी विवेकानंद का, कि इन लोगों ने कई कई सारे आंदोलनकारी जो हिंदुस्तान में थे उनको क्या किया है, प्रेरित किया है कि वो देश को आज़ादी के लिए क्या कर सकें, संगठित हो सकें, लड़ सकें, खड़े हो सकें, ठीक है। तो नो डाउट ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट था, इसलिए भारतेंदु हरिश्चंद्र को हिंदी का पितामह, आधुनिक हिंदी का क्या कहा जाता है, पितामह भी कहा जाता है। क्लियर? तो मैंने कोशिश की है हिंदी लिटरेचर से या हिंदी का ये जो आर्ट एंड कल्चर का जो हिंदी वाला पार्ट होता है, लिटरेचर वाला जो पार्ट होता है, उसको ज़्यादा से ज़्यादा कवर करने की। चलिए तो फाइनली आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। त्रिपिटक किस धर्म का पवित्र ग्रंथ है? ये तो बहुत आसान है यार, कई बार पूछा जाता है, हिस्ट्री का पार्ट है, आर्ट एंड कल्चर का तो है ही है, ठीक है। चलिए एंशिएंट हिस्ट्री का भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है त्रिपिटक। तीन पिटक के बारे में जानकारी मिलती है यहाँ पर। तीन पिटक कौन से धर्म से जुड़े हुए हैं? तीन पिटक कौन कौन से हैं? एक है आपका क्या, सूत्र पिटक, दूसरा है आपका क्या, विनय पिटक, और तीसरा है क्या आपका क्या, अभिधम्म पिटक, अभिधम्म पिटक। क्लियर? तो तीन थे पिटक यहां पर। पिटक से मतलब बकेट, पिकट, पिटक का मतलब क्या है यहाँ पे, त्रिपिटक है मतलब त्रि मतलब तीन और पिटक मतलब बकेट। तो यहां पर इसका जो आंसर होगा वो होगा आपका क्या, बी, बौद्ध धर्म। ये तीन पिटकों की जानकारी कहां मिलती है? बौद्ध धर्म में मिलती है। क्लियर? विनय पिटक, सूत्र पिटक और अभिधम्म पिटक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हिंदी को आर्य भाषा कहकर प्रयोग और प्रचार का विषय बनाने वाला कौन थे? यार ये क्वेश्चन एक्चुअल में पहले हम लोग पूछ चुके हैं इनडायरेक्टली, ठीक है, ये क्वेश्चन पहले भी एक बार हम लोग पूछ चुके हैं इनडायरेक्टली। तो यहां पर जो आंसर होगा वो क्या है, दयानंद सरस्वती। आंसर क्या है यहाँ पे, दयानंद सरस्वती। शुरुआती समय में दयानंद सरस्वती मूल रूप से संस्कृत भाषा में उपदेश देते थे और संस्कृत भाषा में ही लोगों से क्या करते थे, वार्तालाप करते थे, बातचीत करते थे, ठीक है, कम्युनिकेट करते थे। पर उनको ये चीज़ फील हुई कि नहीं, लोगों में कहीं ना कहीं संस्कृत की अब जागरूकता क्या हो गई, थोड़ी बहुत कम हो गई, लोग कहीं ना कहीं संस्कृत कम समझते हैं, तो उन्हें एक जनमानस की भाषा में उतरना था, इसीलिए उन्होंने हिंदी को क्या किया, अपनाया, और हिंदी के माध्यम से उन्होंने अपने विचारों को क्या किया, अपने विचारों को लोगों तक पहुंचाया, ठीक है। इसीलिए हिंदी को आर्य भाषा कहा गया। क्या कहा गया? आर्य भाषा कहा गया। आर्य समाज से आप यहाँ पर अंदाजा लगा सकते हो, याद रखने का एक छोटा सा तरीका समझ सकते हो इसे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के साहित्यिक इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित युग्मों पर विचार करें। राजतरंगिणी पुस्तक और उनके लेखक लीलावती, कविराज मार्ग।
चलिए देखो, राजतरंगिणी सीधे सीधे समझ में आ रहा है, ठीक है, कल्हण के द्वारा। लीलावती अभी कल ही जो मैंने क्लास ली है उसमें भी इसके ऊपर एक क्वेश्चन था, तो भास्कराचार्य द्वितीय आते हैं, ठीक है। पर यहाँ पे कविराज मार्ग, इसको लेकर मतभेद है, यहाँ पे श्री कृष्णदेव राय नहीं आएंगे, ठीक है, ये गलत है। तो इसके हिसाब से आंसर क्या हो गया हमारा, बी। आंसर क्या हो गया हमारा, बी हो गया। क्लियर। अगर हम लोग कविराज मार्ग की बात करते हैं तो देखो यहां पर दो मतभेद आते हैं, कुछ लोगों का, विद्वानों का अलग अलग मत है कि इसे किसके द्वारा लिखा गया है। तो यहां पे राष्ट्रकूट शासक थे जिनका नाम था क्या, नृपतुंग। कुछ लोगों का मानना है कि नृपतुंग के द्वारा इसको लिखा गया है, और कुछ लोगों का मानना है कि इनके दरबारी थे जिनका नाम क्या था, श्री विजय। क्या नाम था, श्री विजय, उनके द्वारा लिखा गया, ठीक है। तो ये कौन थे, इनके ही दरबारी थे। क्लियर, ठीक है। तो यहां पर थोड़ा सा क्या है, विद्वानों में मतभेद है कि इन दो में से किसी ने लिखा है, या तो खुद शासक जो थे, राजा थे, उनके द्वारा लिखा गया था, और ये कौन थे, ये राष्ट्रकूट शासक थे, ध्यान रखना राष्ट्रकूट शासक थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित का मिलान करें फिर से, विद्वान और पुस्तकें, किस विद्वान ने कौन सी पुस्तक लिखी है, कालिदास, भारवी, शूद्रक और विष्णु शर्मा। ये अगर हम लोग बात करें तो ये क्या कौन से पीरियड के टाइम की बात है, ये चल रही है लगभग लगभग गुप्त काल के आसपास की बात चल रही है इसमें, गुप्त काल के आसपास की बात चल रही है इसमें। तो आपको बताना है यहां पर कि सही आंसर क्या है। चलिए टाइमर हो गया खत्म, तो फाइनली आंसर है इसका क्या, बी। आंसर क्या है यहां पर इसका, बी। तो फर्स्ट कालिदास की कौन सी पुस्तक है, रघुवंशम, ठीक है, यहाँ पे रघुवंश लिखा हुआ, रघुवंशम है एक्चुअल में ये रघुवंशम, ठीक है। देन भारवी की पुस्तक कौन सी है, कीरत अर्जुनियाम। शूद्रक की मृच्छकटिकम, ये तो सिंपल है यार, ये तो कई लोगों को याद भी होगा शायद, हो सकता है क्योंकि पहले भी हम लोग एक बार कर चुके हैं। और विष्णु शर्मा ये ऑलमोस्ट हर किसी को पता है। पंचतंत्र ये वन वर्ड में हम लोग कई बार याद करते हैं और कई बार सुनने को भी मिलता है। पंचतंत्र की कहानियां विष्णु शर्मा के द्वारा लिखी गई हैं, ये शायद हजारों बार पढ़ा होगा, बचपन में भी सुना होगा आप लोगों ने। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर कुछ भी ऐसा नहीं था जो कंफ्यूज करे। अगर आपको दो का भी अंदाजा है, देखो तीन तो बहुत ईजी थे, विष्णु शर्मा, ठीक है, शूद्रक और कालिदास की रघुवंशम, ये तो तीन इजी थे, केवल एक ही यहाँ पे कंफ्यूजिंग था, भारवी वाला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
मौर्य काल के दौरान समाज में सात जाति व्यवस्था के बारे में निम्नलिखित में से कौन सी किताब में उल्लेख है? सात जाति व्यवस्था, एक्चुअल में जाति नहीं है, वर्ग है ये, मैं यहाँ पे इसको करेक्ट कर देता हूँ अभी, ठीक है। तो ये जाति नहीं है, ये वर्ग, सात वर्ग व्यवस्था के बारे में, एक तरह से सात वर्गों में क्या है, समाज को बांटा गया था। तो यहाँ पर जाति वर्ड नहीं आना चाहिए, यहाँ पे आना चाहिए क्या, वर्ग। सात वर्गों में क्या किया गया था, समाज को बांटा गया था। तो वो कौन सी पुस्तक में है, वो है किसमें, इंडिका में। किसमें दी गई है जानकारी, ये इंडिका में दी गई है, ठीक है। तो ये एक्चुअल में टाइम पीरियड कौन सा चल रहा है, ये ये मौर्य वंश का टाइम पीरियड चल रहा है, ठीक है। तो इंडिका जो लिखी गई थी वो किसके द्वारा लिखी गई थी, सिंपल है, मेगास्थनीज के द्वारा लिखी गई थी। मेगास्थनीज ने ही, अब इंडिका की सारी जानकारियां तो उपलब्ध नहीं है, पर हाँ जो जानकारियां उपलब्ध है उसमें यह बताया गया था कि मौर्य काल का जो टाइम पीरियड था वो सात वर्गों में विभाजित था। समाज जो था वो क्या था, सात वर्गों में बटा हुआ था। और ये जो समाज बटा हुआ था सात वर्गों में, उसमें सबसे ऊपर जो आता था वो कौन आता था, किसान आता था। और सबसे नीचे जो होता था वो जनता का सेवक पार्षद आता था। आज के टाइम पे पार्षद अपने इलाके का राजा होता है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से था। तो उसमें किसान, देन उसके बाद सैनिक, ठीक है, बढ़ई, इस तरीके से क्या थी, एक पूरी की पूरी श्रृंखला थी सात वर्गों की। और सबसे नीचे जो आता था वो पार्षद आता था। तो फाइनली यहाँ पे हमारे क्वेश्चंस हो चुके हैं समाप्त। आपको बताने हैं आपने कितने किए हैं सही और कितने किए हैं गलत। मुझे कमेंट सेशन में ज़रूर बताना ताकि मुझे पता चल सके कि आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, कहाँ पे आप गलती कर रहे हो। हम लोग और भी इस तरह की सीरीज़ लेकर आते रहेंगे। अगर आपको कोई भी डाउट है तो प्लीज़ आप कमेंट में ज़रूर बताइए, ठीक है। और उससे पहले प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अभी बहुत से बहुत कम सब्सक्राइबर्स हैं, केवल 615 के आसपास या 612 को सब्सक्राइबर्स हैं, और हम चाहते हैं जल्दी से हम लोग 1000 हो जाएं। तो प्लीज़ आपका सपोर्ट हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हाँ, आप हमको इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं और Telegram पर भी फॉलो कर सकते हैं, बट फिर भी मैं एक बार कहना चाहूँगा प्लीज़ इंस्टाग्राम अगर यूज़ नहीं कर रहे हो तो कोई तो बहुत अच्छी बात है, मत करो यूज़। Telegram यूज़ कर रहे हो बहुत है, Telegram पे बहुत सारी चीज़ें फ्री में मिल जाती हैं, बहुत सारे नोट शेयर करने में आसानी हो जाती है। आप हमारी वेबसाइट्स पे जाकर भी बहुत सारी चीज़ें पढ़ सकते हो जो आपके एग्जाम में हेल्प करेगी। तो please like share and comment ज़रूर करो और हमें बताओ वीडियो कैसा लग रहा है और कौन से टॉपिक पर आप वीडियो चाहते हो ये भी हमें बताओ। थैंक यू सो मच, जय हिंद।